Hey guys, welcome to my channel. कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं Sapna आप सबका स्वागत करती हूं मैं अपने चैनल में। तो फ्रेंड्स, अभी है रात का टाइम और खाना हमारा बन गया है। हम लोग सभी खाना खा चुके हैं और खाना खाने के बाद आ गई हूँ सीधे किचन में, क्योंकि मुझे करनी है साफ़ सुथरा किचन क्लीनिंग। मैं आज करके आप लोगों को दिखाऊंगी कि खाना खाने के बाद बहुत सारे गंदगी जो हमारे rasoi room में आ जाते हैं, तो मैं कैसे करती हूँ अपनी किचन को सफाई, साफ़ सुथरा और सुंदर दिखता है हमारा किचन। छोटा सा किचन है हमारा और छोटे से किचन को मैं कैसे सुंदर बनाकर साफ़ सुथरा रखती हूँ, जिससे कि मेरी किचन का सुंदरता बढ़ जाती है। तो आइए आज मैं यही दिखाऊंगी। तो सारे बर्तनों को सबसे पहले मैं जूठन को हटा दी हूँ और हटाने के बाद अलग कर ली हूँ खंगार कर। और इसके बाद जितना जूठन आया है बेसिंग में सभी को मैं इस लोटे में एक जगह कर लूँगी फेंकने के लिए। हाँ, रात में बिल्कुल भी जूठा या फिर कचरा हमें नहीं फेंकना चाहिए, इसलिए इसी चीज़ में मैंने उठाकर रख दिए हैं। और इसके बाद पारी पारी मैं एक एक बर्तन को लेकर अच्छे से मांज लूँगी। तो फ्रेंड्स, मैंने सारे बर्तनों को धो लिए हैं और धोने के बाद यहाँ पर पानी से अच्छे से अलमीरा को थोड़ा धो लेती हूँ, चिकनाई वगैरह सब निकल आएंगे। तो पूरा अलमीरा को नहीं धो रही हूँ, आधी अलमीरा को ही धो रही हूँ गैस के इधर वाले भाग में, क्योंकि यहाँ पर मुझे बर्तन को रखना है। तो अच्छी तरह से पानी से मैंने धुल लिए हैं और धोकर अच्छे से सारे बर्तनों को मैं यहाँ पर औंध कर इस तरह से रख दूंगी, ताकि बर्तनों का पानी जो है सो सब गर जाए। और इसके बाद मैं सारे बर्तनों को अभी गरने दूंगी और ऊपर वाला अलमीरा को मैं कपड़े से पोंछ लूँगी अच्छे से। जहाँ जहाँ मैं हाथ छूती हूँ चट-चट जैसा हो जाता है तेल वगैरह से, तो अच्छे से मैं ऊपर भी पोंछ लूँगी। और पोंछने के बाद सारे बर्तनों को मैं ऊपर सेट कर देती हूँ। तो मेरे घर में मेरा rasoi room बहुत ही छोटा है, तो मैं छोटे से rasoi room में ऐसे ही अच्छे से बर्तन ऊपर रखती हूँ सजाकर। सूख जाते हैं बर्तन तो ऊपर अच्छे से सजा लेती हूँ। और इसके बाद तो तवा बच गया था तो उसे भी मैंने अच्छे से मांज दी हूँ रगड़ कर। और इसके बाद आ जाती हूँ सीधा मैं यहाँ पर ले आती हूँ गैस को ही। और गैस को भी इस पे है ना कि छोटे छोटे जैसे कि कुछ भी बनता है तो खौल जाता है या फिर तेल वगैरह सभी लग जाते हैं तो फिर गंदे हो जाते हैं। तो रोज़ डेली के डेली मैं गैस को रात में ही अच्छे से इस तरह से चमका देती हूँ।
और थोड़ा सा इसमें सरफ मिलाकर धो दिया जाए ना तो बहुत ही अच्छा चमकने लगता है गैस चूल्हा। तो इसी तरह से मैं धोकर अच्छे से रख दी हूँ। और फिर कपड़े को गार के ना अच्छी तरह से अलमीरा वगैरह अच्छे से मैं पोंछ देती हूँ, ताकि जितना भी क्या होता है कीड़े मकोड़े सभी निकल आते हैं। अगर कीड़े मकोड़े होंगे जाल वगैरह, क्योंकि जाल वगैरह तो लगा ही देते हैं मकड़े वगैरह कहीं भी, तो अच्छे से साफ़ सुथरा इस तरह से मैं कर लेती हूँ। और गैस को भी अच्छे से कपड़े को गार के पोंछ लेती हूँ फिर से। और यहाँ पर सभी को गैस लगा देती हूँ, अच्छे से सेट कर देती हूँ सारे सामान गैस में। और इसके बाद मैं देखिए यहाँ पर रोज़ ही इससे ना मैं अदरक को छीलती हूँ, चाय वगैरह बनता है या फिर कुछ, तो इससे मैं इसका यूज़ करती हूँ इस मशीन का। तो इसे भी मैंने खंगार के अच्छे से मांज कर रख दिया है। और अभी मैंने पराठा बनाया था तो उसका जो सारे बर्तन हैं जो चकला बेलन मैं जूठे में नहीं रखती हूँ और उसे अलग से पानी भर के मैंने रख दिया है फूलने के लिए, तो उसे थोड़ी देर बाद धोऊंगी। तब तक मैं नीचे वाला पोर्शन को अच्छे से मैं साफ़ कर लेती हूँ। तो यहाँ का डिब्बा डिब्बी जो थे सभी पर हाथ एक बार फेर लिए हैं ताकि ऊपर ऊपर जो गंदगी हो वो हट जाए। इसके बाद सारे गंदगी को मैंने हटा लिए हैं और लोटे में रख ली हूँ इसी तरह। और इसके बाद फिर से मैंने धुल कर पोछा अच्छे से मैंने लगा दिया है, बढ़िया से लगा देती हूँ क्योंकि ये थोड़ा सा यहाँ पर साफ़ सुथरा रात में रहेगा ना तो बहुत ही अच्छा रहता है। तो साफ़ सुथरा करके सो तो सुबह ना बहुत ही अच्छा लगता है और काम करने में तो बहुत ही मज़ा लगता है। तो आ जाइए, इसके बाद पोछा लग गया है और पोछा लगाने के बाद सीधा आ जाती हूँ ऊपर। तो अब बारी है सिंक की, यानी कि बेसिंग और नल वगैरह सभी को अच्छे से मैं साफ़ कर लेती हूँ रगड़ रगड़ के। तो देखिए फ्रेंड, पूरा चमकने लगा मेरा बेसिंग भी और नल भी। अब मेरा ये जितना गार ली हूँ कपड़ा और कपड़ा जो मैं पोछा लगाई थी साफ़ किया, सभी को गार कर अच्छे से मैं बाहर चली जाती हूँ। और बाहर अंधेरा है, देखिए रात का टाइम है और अभी बज रहा है 9:30 बज गया है। और इसके बाद मैंने कपड़े को पसार कर आकर इसके बाद मैं घड़े में पानी भी भर लूँगी इसी टाइम। तो थोड़ा गर्म पानी, देखिए मोटर चालू होता है ना तो गर्म पानी गिरता है, तो थोड़ा सा चेहरे को भी, फेस को भी अच्छे से धो लिया है। और धोने के बाद अच्छे से मैं इस घड़े में पानी भर लूँगी। और एक बात यहाँ पर और कहूँगी कि घर में घड़ा को कभी भी खाली रख कर नहीं सोना चाहिए। आपके पास घड़ा है या फिर कोई बर्तन में एक बाल्टी पानी या फिर घड़े में पूरा फुल पानी भर कर रखना ज़रूरी है, अच्छा रहता है। वास्तु शास्त्र के अनुसार रखा जाता है घड़े में पानी। तो ये देखिए हमारा घर साफ सुथरा सुंदर, कितना प्यारा मेरा छोटा सा rasoi room है। लेकिन छोटा सा rasoi room को भी मैं अच्छे से साफ़ सुथरा रखती हूँ। कहते हैं ना, घर छोटा हो या फिर बड़ा हो, साफ़ सुथरा हो तो क्या बात है। छोटा सा रूम भी बहुत ही सुंदर दिखता है अगर साफ़ सुथरा हो तो। तो ये देखिए सभी मेरा नल सिंक सब चमक रहा है मेरा। तो अब देखिए मैं चूल्हे पर कुछ चढ़ा रखी हूँ। तो ये है पानी, जो कि सोने से पहले मैं ज़रूर गर्म पानी करके और सभी को देती हूँ। ये देखिए तो पानी गर्म हो गया है और सभी को निकाल देते हैं और सभी को फिर दे देते हैं, सभी को पिला देते हैं थोड़ा। बच्चे हस्बैंड जी दोनों को मैंने पानी दे दिया है और ये बचा है मेरा पानी, तो मैं भी पी लूँगी। तो बस फ्रेंड्स आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर करें। Bye bye.